अब मतलब बता हो यार मेरा तो खोन खॉल रहा है बाकि एक प्लेड़ा कर दे देता था उसकी मां का क्या चला ले तो मेरे आजीज दोस्तों यह मर्किंग के अंदर जो बंदा है ना गौर से इसको देखना ठीक आपको थोड़ी देर में कुछ प्रता चलेगा लेकिन उससे प तो मेरे आजीज दोस्तों यहां पर आप लोग बोल सकते हो कि भाई तू यह क्या बोल रहा है गाली क्यों दे रहा है तो इहां पर देखो यह बंदा खाना लेकर जैसे कि आप देख रहे हो खा रहा है और वहां पर देखो पीछे देखो कूर्ची पे एक बुड़ा आदमी खाना का रहा है बाकी आप लोग जो देख रहे हों यह लोग तो छोड़ दो ठीक है तो यह दोनों बंदे को आप लोग फालो करो अभी गाइस यह जो देको यह देखो मार्किंग वाला बंदा हा रहा है अभी मतलब बता हो यार कुछ समझ में आई उसका खाना उसका हाथ वोड़ों उसकी मा की आख कुछ बोलाते दूर की बात मतलब पीछे मुर्ट के एक बर देखा गिर गया बस वह अपने फोन पर अभी भी बीजी है मदर्च निकल ली अपनी काम पर एक एक बंदे का उसने खाना गिरा दिया उसको कोई फरक ही नहीं पड़ा यार मतलब मेरा त कि जो भी है कॉमान सेक्शन खुला हुआ है ठीक आप लोग बिल्कूल अपना राय रख सकते हो लेकिन सबसे अजीब बात देखो यह बंदा नीचे से उठा रहा मतलब क्योंकि इसके पास तो अभी पैसा और है नहीं क्यों यह यहां से उठा ले और अभी तो रुको सबी बाकी है मैरे को सबसे बुरा यह लग रहा है कि यह जो बंदा है ना मील खोला है यह लोग दिन में कम से काम यहां से 10-15,000 रुपाय कमा रहा है तो एक उसके सामने कम खाना गिर गया तो एक प्लेटा कर दे देता था उसकी मा का क्या चला जाता यह देखो मतलब आप सो जो च नहीं सकते है यह दो को यह बुड़ा आदमी यह भी मेरे को लग रहे है इसके पैर में चपल नहीं है उसने दुबारा प्लेट में एक प्लेट खाना खरीदर इसको दे दिया बाकी सब कर सब मेरे को लगता है यह मर गया निकान निठाल ले आदमी सालग मतलब के इस उसकी मा की छोड़ दो ठीक है तो यह बुड़ा आदमी इंसाने बाकी सब के सब किसके समकी आप लोग चैर सेक्शन के बताना ठीक है मैं नहीं बताने वाला क्यूंकि समझ रहो